हेलो दोस्तों, मेरा नाम राकेश मंगा है और जैसा कि आप जानते हो मैं ऑनलाइन रमी गेम के टिप्स और ट्रिक्स आपको बताता रहता हूं। आज की वीडियो खास उन लोगों के लिए है जो रमी गेम के अंदर लॉस कर रहे हैं। ऐसे बहुत सारे प्लेयर्स हैं जो मुझे कमेंट्स करते हैं, मुझे मेल करते हैं और बताते हैं कि उनका लाखों रुपए का रमी में लॉस हो गया है। आप लोगों की दिवाली कैसी रही है ये भी आप लोग मुझे कमेंट्स करके बताएं। मैंने आपको कुछ टूर्नामेंट्स के बारे में कुछ डेटा फैक्ट्स बताए थे, अगर आपने उसको दिमाग में रखा होगा तो मुझे बिल्कुल उम्मीद है कि आप लोगों ने अवॉइड किया होगा उन बड़े टूर्नामेंट्स की तरफ जाने के लिए, क्योंकि वो जो दो दो करोड़ के सपने दिखाए गए थे मुझे नहीं लगता कि वो जेन्युइनली किसी रियल प्लेयर को सर्कल वालों ने दिए होंगे। अगर दिए होते तो कहीं ना कहीं वो सोशल मीडिया पे या कहीं ना कहीं वो प्लेयर ज़रूर होता। और मेरे साथ तो रमी के सारे प्लेयर्स जुड़े हुए हैं। बिल्कुल अगर किसी ने दो करोड़ रुपए जीता है तो मुझे ज़रूर कमेंट करें और बताएं, ताकि बाकी प्लेयर्स की भी आंखें खुले कि हाँ भाई ऐसे भी दो करोड़ कोई Rummy Site देती है। जेन्युइनली जो प्राइज़ दे सकते हैं डेवलपर वो हम लोगों ने दिवाली लीग में आप सबको दिया है। हर हफ्ते हम पचास हज़ार का पहला प्राइज़, तीस हज़ार रुपये का दूसरा प्राइज़ और थर्ड प्राइज़ बीस हज़ार रुपये का विड्रॉल बैलेंस में आपको दे रहे हैं और उनके नाम भी बाकायदा ऐप के अंदर, गेम के अंदर आप जाके चेक कर सकते हो। सबसे पहले तो हर प्लेयर के मन में ये क्वेश्चन होता है, ये डाउट होता है कि वो कहाँ पर किस Rummy Site पर रमी खेले, कौन सी Rummy Site safe है। बार बार ये सब मेरे से पूछते भी हैं और मैं कई बार अपनी वीडियो में बता भी चुका हूँ किस Rummy Site के कौन से फीचर बढ़िया हैं, मैंने पास में कई बार हाईलाइट किए हैं। लेकिन आजकल जो सबसे बड़ा इशू आ रहा है, वो सबसे बड़ी प्रॉब्लम आ रही है कि रमी जो डेवलपर है वो बोट्स खिलाते हैं, डमी प्लेयर खिलाते हैं, जो कि आपके साथ एक तरह का सीधा सीधा फ्रॉड है, क्योंकि आपको फाइनेंशियल लॉस पहुंचा रहा है। आपके सामने एक डमी प्लेयर बैठा है जो कि आपका पैसा लेके चला जाता है, तो ये सीधा सीधा एक तरह से फाइनेंशियल फ्रॉड है मेरे हिसाब से। क्योंकि देखो, अगर दो रियल प्लेयर आपस में खेल रहे हैं, एक जीतता है एक हारता है, डेवलपर कमीशन ले जाता है अपना, वहाँ तक तो बात ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। मान लो हज़ार हज़ार रुपए के दोनों ने स्टेक लगाए और आठ परसेंट का कमीशन जैसे कि हमारी फेयर रमी में है, तो उसको एक सौ साठ रुपये कटे, वो डेवलपर ले गया और बाकी अठारह सौ चालीस रुपये प्लेयर ले गया। वो समझ में आएगा, क्योंकि ऐसा हमेशा होगा कि एक प्लेयर जीतेगा तो दूसरा प्लेयर हारेगा भी। ऐसा तो हो नहीं सकता कि डेवलपर अपनी जेब से सबको जिताया जाएगा, भैया तू भी आ जा, तू भी जीत जा, तू भी आ जा, तू भी जीत जा। जब आप रियल कैश गेम खेलने के लिए बैठे हो, आप ताश खेलने बैठे हो रियल कैश के लिए, तो ये तो मान के चलो कि आप जीत भी सकते हो और हार भी सकते हो। ऐसा नहीं हो सकता कि आप हमेशा जीतोगे। तो सारे प्लेयर्स अगर सौ प्लेयर्स खेल रहे हैं, पचास प्लेयर अगर जीते हैं तो पचास प्लेयर ऑब्वियसली हारेंगे भी, वहाँ तक ठीक है।
दिक्कत वहाँ है जहाँ पर कि आपके सामने जो प्लेयर बैठा है वो रियल प्लेयर नहीं है, वो बोट है, वो डमी प्लेयर है और उसकी प्रोग्रामिंग सेट है कि उसके पास कितने जोकर आएंगे, उसके पास कितनी सीक्वेंस आएगी और वो कितनी चांस के बाद शो कर देगा। वहाँ पर आपके साथ होती है चीटिंग। अब आप कहोगे कि रमी डेवलपर ऐसा क्यों करते हैं भाई, जब उनको रियल प्लेयर है उनके पास तो रियल प्लेयर से खिलाएं, क्यों ऐसी चीटिंग करते हैं, क्यों ऐसे फ्रॉड करते हैं? तो भाई उसका भी आंसर है मेरे पास, वो भी है ना आप लोगों की चुल की वजह से होता है। अब मैं आपको बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्ड बोल रहा हूँ, आप लोगों की बेवकूफ़ी की वजह से होता है। क्यों? क्योंकि आपको क्या चाहिए, आप चाहते हो कि मैं आज पाँच सौ रुपये वाली टेबल पे बैठा हूँ और मैं जैसे ही मैं बैठूँ मुझे दो सेकंड, पाँच सेकंड, तीन सेकंड में प्लेयर मिल जाए, नहीं मिलेगा तो मैं दूसरी जगह चला जाऊँगा, मेरे में पेशेंस नहीं है, मुझे एकदम से प्लेयर चाहिए। अरे भाई, जब आपको एकदम से प्लेयर चाहिए तो डेवलपर प्लेयर कहाँ से पैदा करेगा? अगर एक लाख प्लेयर ऑनलाइन होंगे, जैसे कि हमारी Magic Rummy साइट्स में एक लाख से ऊपर ज़्यादा डाउनलोड क्रॉस कर चुके हैं, अगर इतने बड़े लेवल पे प्लेयर्स हैं तो तो वो डेवलपर प्लेयर दे सकता है आपको रियल प्लेयर। अब वहाँ प्लेयर ही नहीं है, कोई नई साइट्स आई है, इतनी सारी दुनिया में मार्केट में रमी साइट्स हैं, तो अब उसके बाद प्लेयर ही नहीं है और आप हो कि आपको पेशेंस नहीं है, आपको वेट नहीं करना, आपको तो जाते ही प्लेयर चाहिए, नहीं तो आप छोड़ के आउट होके बाहर आ जाओगे। तो वो डेवलपर क्या करेगा, क्या करेगा? या तो आप वेट करोगे, अगर वो बोले आपको कि भाई ठीक पाँच बजे आओ, पाँच बजे हमारे पास पचास सौ प्लेयर बिल्कुल रेडी जेन्युइन हैं खेलने के लिए, तो क्या आप पाँच बजे उसके हिसाब से खेलोगे? नहीं, आपका तो जब मूड करेगा आपको तब खेलना है। तो खेलने की चुल किसको? आपको है। अब उसके कारण आप उन डेवलपर को एक आइडिया देते हो कि यार भाई, क्योंकि आप रुकोगे नहीं, आप भाग जाओगे, वेट नहीं करोगे। भाई दो चार पाँच मिनट दस मिनट आप वेट थोड़ा करोगे किसी टेबल पे बैठ के, तो नहीं करोगे तो वो क्या करेगा, उसको आपको एटलीस्ट आपसे जो पैसे आ रहे हैं उसका तो कमीशन चाहिए, आपसे पैसे जेब में लेके बैठे हो खेलने के लिए, तो वो क्या करेगा, वो उसकी जगह डमी प्लेयर इंट्रोड्यूस कर देगा, खेल ले भाई इसके साथ, ज़्यादा जल्दी है खेलने की। तो अब डमी प्लेयर या बोट्स कोई बुराई नहीं है इसमें, जैसे आप पबजी या सीओडी या बाकी गेम्स खेलते हैं वहाँ पर भी बोट्स होते हैं, लेकिन यहाँ पर क्या होता है कि अब प्रॉब्लम दूसरी है। अब वो आपके साथ डमी प्लेयर खिला रहा है वहाँ तक ठीक है, लेकिन प्रॉब्लम यह है कि अगर आप जीत गए वो हज़ार रुपये का गेम तो फिर उसको अपनी जेब से देना पड़ेगा। तो वहाँ पर वो क्या करेगा, बोट्स तो खिलाएगा ही खिलाएगा, फिर उसकी प्रोग्रामिंग ऐसे करेगा कि वो आपसे हारे भी ना। तो वहाँ पे गड़बड़ है, बस फंसते अब वहाँ पर हो।
बॉट्स खिलाने में कोई बुराई नहीं है अगर उसके ऊपर कोई ऐसी प्रोग्रामिंग ना की गई हो कि वो जीते ही जीते। आप समझ रहे हैं मेरी बात? अगर आपके सामने बोट्स बैठा है लेकिन वो रियल प्लेयर की तरह ही एक्टिविटी कर रहा है, उसको कोई एडिशनल एडवांटेज नहीं दिया गया है, उसकी कोई ऐसी प्रोग्रामिंग नहीं करी गई है कि वो आपका गेम ख़राब कर दे। समझ रहे हो आप मेरी बात? तो कुछ भी इलीगल नहीं है इसमें, सारी गेमिंग ऐप खिलाती हैं। लेकिन गड़बड़ वहाँ क्या करते हैं डेवलपर, जो छोटे डेवलपर है, आजकल क्या है मार्केट में हर गली गली में रमी की एप्लीकेशन बन रही है, तो सब लोग इसमें घुसे जा रहे हैं। अब आप किसी भी रमी नई ऐप पे चले जाओ, उसका कोई नाम नहीं सुना होगा, कोई आपके पास कहीं एसएमएस से लिंक आ जाएगा, आप उसे डाउनलोड कर लोगे किसी भी पाँच सौ रुपये दो सौ रुपये के लालच में, और उस पर आप जाओगे तो आपको धड़ाधड़ प्लेयर मिल जाएंगे। अरे भाई कहाँ से आ गए प्लेयर? मैं तो यार डेढ़ साल से यूट्यूब पे वीडियो बोल बोल के थक गया, अब जाके हमारे पास एक लाख प्लेयर जुड़ा है। उनके पास कहाँ से प्लेयर आ जाते हैं? मेरे पास तो दस हज़ार सब्सक्राइबर का चैनल बेस है, इतने सारे व्यूअर्स मुझे देखते हैं, तब जाके हमारी रमी ऐप आज सक्सेसफुल है और हम आज के टाइम पे कह सकते हैं कि हमारे पास एक लाख रियल प्लेयर हैं। तो उनके पास कहाँ से आ जाते हैं प्लेयर? बताइए मुझे कैसे आ जाएंगे? आपने कोई रमी ऐप बनाई है, आप उसे प्रमोट ही तो करोगे। फेसबुक गूगल पे वहाँ पे वैसे ही रमी को प्रमोट करना, वो उसके ऐड को बैन कर देते हैं। एसएमएस से आप कितने प्लेयर जुटा लोगे भाई? और यूट्यूब चैनल है किसके? आप यूट्यूब में रमी के बारे में डालो, मुझे तो अपनी ही वीडियो नज़र आती है और कुछ नज़र ही नहीं आता रमी पे। जहाँ रमी डालता हूँ राकेश बांगा ही नज़र आ रहा होता मुझे। मेरी वीडियो देख देख के लोग बोर हो गए यार। तो दोस्तों आप सच्चाई को समझो, रमी डेवलपर ऐसा इसलिए करता है क्योंकि उसके पास प्लेयर नहीं होते हैं, सौ पचास प्लेयर होते हैं, कैसे जुगाड़ करके वो आते हैं और बेचारे फंस जाते हैं और वो उनको बोट के साथ बिठा देते हैं। अब बोट के साथ बिठाने में कोई बुराई नहीं है, लेकिन बोट के साथ साथ बिठा के बोट की प्रोग्रामिंग भी कर देते हैं, वो आपकी जेबें खाली करके ले जाता है। फिर आप कहते हो सर मेरे इतने लुट गए, मेरे उतने लुट गए, मेरे इतने लुट गए। अब इसका ये मतलब नहीं है कि जो नए डेवलपर है या छोटी साइट्स हैं वही ऐसा कर रही हैं, बड़े बड़े नाम हैं इसके अंदर भाई इन्वॉल्व। एक एक चीज़ प्रोग्रामिंग हो सकती है। टूर्नामेंट का फर्स्ट प्राइज़ कौन जीतेगा, बोट्स कितनी चांस में डिक्लेयर करेगा, उसके पास कितनी सीक्वेंस आएंगी, उसके हाथ में कितने पॉइंट्स आएंगे, एवरीथिंग can be pre plan. तो आप सोचो कुछ भी हो सकता है। और जिन भाइयों के बड़े लॉस हो गए हैं उनको मैं समझाना चाहूँगा कि देखो जो लॉस आपका रमी में हो गया है आप उसको रमी गेम खेल के नहीं कवर कर सकते। ये बात अपनी लिख लो, गांठ बांध लो, आप कभी भी नहीं कर सकते कवर अप। आपको आगे रमी गेम खेलना है नहीं खेलना है ये आपका सोल डिस्क्रिप्शन है, आपकी अपनी चॉइस है। मैं आपको उसकी जो भी जितना भी उसके बारे में अवेयरनेस दे सकता हूँ अपने चैनल के माध्यम से दे रहा हूँ, ठीक है। आप और कोई इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, कोई कैश इन्वेस्टमेंट बाकी गेमिंग एप्लीकेशन में करना चाहते हैं, अभी हमारा बहुत ज़्यादा इसके अंदर चल रहा है, हम बहुत सारी नई गेमिंग एप्लीकेशन भी लाने वाले हैं और काफ़ी सारे डेवलपर हमारे साथ जुड़े हैं जहां पर हम रमी के अलावा बाकी गेम भी, कि अब ऑनलाइन कैसीनो भी आजकल इंडिया में लीगल हो गया है, अंदर बाहर बहुत सारे ऐसे ऐसे गेम हैं जो आप खेल सकते हो एंटरटेनमेंट के लिए और वहाँ पर कुछ पैसा भी अर्न कर सकते हो। तो वो मैं अपनी अगली वीडियो में उसके बारे में बताऊँगा आपको। और कैश इन्वेस्टमेंट आप करना चाहते हैं, मेरा नंबर दिया हुआ है यहाँ पर, आप मुझे व्हाट्सअप कर दीजिए, तो कहीं ना कहीं हम आपके लॉस को किसी दूसरे तरीके से कवर करा देंगे। लेकिन आप सोचो कि रमी के अंदर जो लॉस हुआ है वो आप रमी खेल के वापस जीत जाओगे तो वो तो नहीं होने वाला भाई, वो तो बिल्कुल दिमाग से ही निकाल दो। वो तो उस लॉस को चेस करने के चक्कर में आप और लॉस बढ़ा दोगे अपना। अगर पहले तीन था पाँच कर लोगे ये ज़रूर पक्का है, लेकिन तीन का एक नहीं कर पाओगे, ये मैं गारंटी दे रहा हूँ आपको, वो लॉस आप कवर नहीं कर पाओगे। उसके लिए दूसरे तरीके हैं कैसे पैसे को कमाया जाए, इसी गेमिंग इंडस्ट्री से इन्वेस्टमेंट करके कैसे पैसा निकाला जाए, वो मैं आपको बता सकता हूँ।